यार मुझे अब डर ही नहीं लग रहा था, ठीक है। मुझे पता था डेट आ रहा है, एग्जाम का डेट आ रहा है, एक महीना बचे हुए, बीस दिन बचे हुए, बट मुझे बस लग रहा था यार कि कर्म करते रहो, फल की चिंता मत करो, फल देने वाला कोई और है, वो देगा, ठीक है। अगर उसकी मर्जी होगी तो वो देंगे, अगर तुम्हारे भाग्य में लिखी होगी तो तुमको देंगे, ठीक। हेलो एवरीवन, नमस्ते, केमन आछो? पता नहीं यार, बट मुझे आज बंगला में बात करने का बहुत ज़्यादा शौक चढ़ा हुआ है। आप सभी को मेरा नाम तो जानते ही होंगे, जो नहीं जानते हैं उसके लिए मैं बता देता हूँ। My name is Kundan Kumar Paul and I am a second year MBBS student from RIMS Ranchi and आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। आज का सेशन बहुत ही खतरनाक होने वाला है, क्योंकि आज मैं ना वो आपसे वो अपना सीक्रेट आपसे शेयर करने वाला हूँ जो मैंने अपने थर्ड ड्रॉप में अपनाया था और जिससे कि मेरा नीट क्रैक हुआ था और मुझे बहुत ज़्यादा मदद मिली थी। I think this is the right time जब मुझे शेयर करना चाहिए अपना एक्सपीरियंस तुम लोगों के साथ, क्योंकि बहुत सारे बच्चे मुझे क्वेरी भेज रहे थे कि भैया मुझे मेरा मार्क्स नहीं बढ़ रहे हैं, मेरा मार्क्स जो है स्टक हो चुका है, मुझे पढ़ने का मन नहीं कर रहा, I am demoralise, मैं डिमोटिवेट हो चुका हूँ, मुझे हेल्प कीजिए। सो गाइज ये video लास्ट तक देखो, मुझे पक्का यकीन है कि तुम्हें बहुत ज़्यादा इससे मदद मिलेगी एंड I guarantee you कि तुम्हारे जितना भी स्कोर आ रहा होगा ना अभी इस video को देखने के बाद, जब तुम फाइनल नीट एग्जाम दोगे तुम्हारा मार्क्स उसमें से 80 टू 100 मार्क्स ज़्यादा लाओगे तुम। Without wasting the time, let's start our video and our today's topic is how I manifested to become a doctor. मैं अपनी सिचुएशन बता देता हूँ कि उस समय मैं किस सिचुएशन में था। इससे पहले मैं दो ड्रॉप ले चुका था इन द ईयर 2019 एंड 2020, जिसमें मेरा मार्क्स थे, uh, 442 रिस्पेक्टिवली एंड 555। ओके, एंड ये मेरा थर्ड ड्रॉप था इन द ईयर 2021, जिसमें कि मैंने कोई भी कोचिंग ज्वाइन नहीं किया था, ना ही ऑफलाइन ना ही ऑनलाइन। मैंने खुद से तैयारी कर रहा था, सेल्फ स्टडी घर से ही बैठ के, क्योंकि ये पोस्ट कोविड का दौर था। 2020 में पूरा लॉकडाउन लग चुका था, उसके बाद 2021 में, अ, एक्चुअली वहाँ पर, अ, लॉकडाउन सारा हट चुका था, बट फिर भी मैं बाहर नहीं गया था तैयारी के लिए। मैंने इसमें डिसाइड किया था कि मैं खुद से ही घर में ही तैयारी करूँगा और पिछले बार के ही जो कोचिंग के मटेरियल्स एंड नोट्स थे मैं उन्हीं को यूज़ कर रहा था, बट बेसिकली जो मैं यूज़ कर रहा था वो एन सी ई आर टी बुक्स ही थे। मेरे नोट्स बहुत ही कम थे। बेसिकली मेरे नोट्स बायो के मेरे नोट्स बिल्कुल नहीं थे, क्योंकि मैं सारा एन सी ई आर टी को ही रिफर करता था। केमिस्ट्री के नोट्स थे मेरे और फिजिक्स के कुछ कुछ नोट्स थे, बट इन द ईयर 2021 में मैंने फिजिक्स को फिर से पढ़ा था अपने से एंड मेरा अपना खुद का नोट्स था। Okay, so this was my situation. But इसमें भी मैं लास्ट की बात की बता रहा हूँ कि जब मेरा मार्क्स करीबन 500 टू 530 के बीच आके अटक जा रहा था, आ, ठीक है, बस एक महीना पहले एग्जाम से। ओके, सो मेरा कंडीशन ये था कि देखो मैंने अपना सिलेबस कंप्लीट कर चुका था, ठीक है। मैं जब टेस्ट देता था तो मैं टेस्ट के लिए भी फुली प्रिपेयर्ड होकर टेस्ट देता था, आराम से 3 घंटे में टेस्ट भी दे देता था। बट पता नहीं क्यों जब भी मेरा टेस्ट खत्म होता था मेरा मार्क्स जो आता था वो हमेशा जो है वो 500 से 530 के बीच ही आता था, ना उससे ज़्यादा आता था ना उससे कम आता था, ठीक है। तो मैं फिर से पढ़ता था, सारे एन सी ई आर टी को पढ़ता था, फिर से पढ़ता था, फिर से टेस्ट देता था, फिर से वही मार्क्स आता था। मतलब मैं एक लूप होल में फंस चुका था, ठीक है। इससे ज़्यादा मेरा मार्क्स ही नहीं बढ़ रहा था। और जैसे जैसे मेरा टाइम बीतते जा रहा था जो मैं धीरे धीरे डिप्रेशन का शिकार होते जा रहा था यार। बट मैं सोच रहा था पता नहीं कमी किस चीज़ में है, मैं तो मेहनत कर रहा हूँ, मैं सारा मेरा सिलेबस कंप्लीट है इस बार, क्योंकि 2021 में मैंने करीबन 3 बार सिलेबस कंप्लीट कर चुका था। ओके, बायो का करीबन पूरा अच्छा से मुझे याद था, बट पता नहीं मुझे क्यों बार बार इतना कम मार्क्स आ रहा था। अगर मैं इंडिविजुअल स्कोर की बात करूँ तो मेरा बायो में 320 टू 340 आता था हर टेस्ट में। केमिस्ट्री में 140 टू 160 के बीच आने का चांस रहता था, बट वही कभी कभी 120 के बीच में लटक जाता था। बट फिजिक्स मेरा सबसे ज़्यादा वीक था, मेरा फिजिक्स 100 कभी कभी टच कर जाता था, ठीक है, मेरा ये सिचुएशन था। बट ऐसा नहीं है कि मैंने फिजिक्स अच्छा से नहीं पढ़ा था, मैंने फिजिक्स भी अच्छा से पढ़ा था, बट पता नहीं क्यों मेरे से क्वेश्चन ही नहीं लग रहे थे। लेकिन वही जब मैं पी वाई क्यू को लगाता था, ठीक है, जब मैंने मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का सेट लगाता था तीन घंटा को लेकर, तो उसमें मेरा मार्क्स सिक्स हंड्रेड अबव ही आता था। तो इससे मुझे इतना तो कॉन्फिडेंस आ गया था कि चलो यार मैं जब प्रीवियस ईयर जब बना रहा हूँ तो मेरा मार्क्स अच्छा आ जा रहा है, ओके। फिर भी मेरा स्कोर जो है ना अप टू द मार्क नहीं आ रहा था, जहाँ पर कि मैं अपने आप को कॉन्फिडेंट फील कर सकूँ कि नहीं यार मेरा नीट क्रैक कर सकता हूँ इस बार। ऊपर से मैं ठहरा मिडिल क्लास फैमिली, ठीक है, मेरे पापा के पास उतना रिसोर्सेस नहीं थे कि मुझे एक प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन दे सके। बट मैंने ना अपने पापा को बात करते सुना था। क्या बात करते सुना था? मैंने अपने पापा को अपने मामा जी से बात करते हुए सुना था कि मेरा बेटा है ना यार मेहनत तो कर रहा है बट उसका हो नहीं रहा, पता नहीं क्यों नहीं हो रहा है। सो अगर इस बार उसका नहीं हुआ ना तो मैं उसका प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन दिलवा दूंगा, ठीक है। बट मुझे पता था यार कि मेरे घर का सिचुएशन क्या है, कि आ, मेरे पापा अफोर्ड कर सकते हैं कि नहीं कर सकते मेरे प्राइवेट कॉलेज में पढ़वाना, ठीक है। और मैं ये भी जानता था यार कि अगर मेरा बाई चांस प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन हो गया तो उससे क्या क्या सेक्रीफाइसेस हो सकते हैं पापा के लिए, ठीक है। क्योंकि मैं जानता था कि हमारी उतनी हैसियत ही नहीं कि मैं प्राइवेट कॉलेज में पढ़ सकूँ। And this was my triggering moment in the third drop, ठीक है। हर ड्रॉप में मेरे कुछ ना कुछ ट्रिगरिंग मोमेंट है, जब मैं पूरा अपना स्टोरी बताऊंगा उसमें बताऊंगा, बट इसमें मैंने स्पेसिफिकली जो है वो थर्ड ड्रॉप के बारे में ही बताया है। ये सारी चीज़ें तो थी मेरी सिचुएशन, बट मैंने एक्स्ट्रा क्या चीज़ किया जिससे कि मैंने मुझे बेनिफिट मिला। 2020 के जनवरी या फरवरी ईयर में मुझे याद है कि मैंने ना एक ब्लड डोनेशन कैंप में पार्टिसिपेट लिया था और मैंने ब्लड डोनेट किया था, ठीक है। तो एज ए रिजल्ट वहाँ पर से मुझे एक भगवत गीता मिला था। But in the third drop मैंने डिसाइड किया कि यार चलो भगवत गीता पढ़ते हैं, क्योंकि मैंने सुना हुआ था कि इसे पढ़ने से बहुत सारी चीज़ों का समाधान मिलता है, ठीक है। तो मैं क्या करता था कि डेली सुबह और रात को, ठीक है, सुबह मतलब कि पढ़ाई करने से पहले और रात में जो है सोने से पहले मैंने भगवत गीता को पढ़ने स्टार्ट किया। ज़्यादा नहीं, एक दो पेज पढ़ता था, ओके। शुरू शुरू में मुझे पढ़ने में दिक्कत आती थी क्योंकि वो संस्कृत थी और मुझे संस्कृत उतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं था, बट फिर भी मैं पढ़ने की कोशिश करता था और उसे समझने की कोशिश करता था। शुरुआती दौर में पढ़ते पढ़ते तो मुझे उतना ज़्यादा एहसास नहीं हुआ इसका बेनिफिट के बारे में, बट सबकॉन्शियसली ना something was feeding in me, है ना, कि धीरे धीरे मैं अपने आप पे ये इंप्रूवमेंट देखने लगा कि मुझे ना अब एंजाइटी कम होने लगी है, मुझे मुझे जो है ना वो डिप्रेशन वाले फीलिंग जो है वो कम आने लगी है। I was feeling more confident, मेरे अंदर जो है एक ठहराव सा आ गया है यार कि मुझे अब लगने लगा है कि अब जो भी होगा देखा जाएगा, ठीक है। मतलब कि मैंने ना अब सब कुछ जो है वो भगवान जी के ऊपर छोड़ दिया था, ठीक। मैं ये मान चुका था कि मैंने इस बार अपना हंड्रेड परसेंट दिया हुआ है, मैंने अपना सिलेबस कंप्लीट कर लिया है, मैं अपने पूरी शिद्दत से सारा पढ़ाई किया हूँ, पूरी मेहनत, बहुत ज़्यादा मेहनत किया था इस बार, ठीक है। इतनी ज़्यादा मेहनत किया था कि मैंने अपने पूरी लाइफ में इससे ज़्यादा मेहनत कभी नहीं किया था। और ये सारी चीज़ों को मैं अपने भगवान जी से मैं शेयर करता था। कोई भी चीज़ जो जेन्युइन होती है, जो मैंने की हुई होती है, वो मुझे बोलने में शर्म नहीं आती, ठीक है। मैं हमेशा जो है भगवान जी से बात करता था और मैं हमेशा दूसरों को भी सजेस्ट करता हूँ कि तुम भी बात करो, और बात करने से ही सॉल्यूशन निकलता है, ठीक है। जब भी तुम परेशान हो ना, एक बार तुम बात करके देखो, फिर तुम्हें देखो कितने ज़्यादा बेनिफिट मिलती है। सो मैं एक ऐसे स्टेज पे पहुंच चुका था जहां पर कि मैंने ना सारा चीज़ें जो है वो भगवान जी के ऊपर छोड़ दिया था, ठीक है, कि अब जो होगा देखा जाएगा, आपकी मर्जी, अगर आपने चाहा तो मेरा सिलेक्शन होगा, आपने नहीं चाहा तो मेरा सिलेक्शन नहीं होगा। ये तो पहली बात होगी जो मैंने की थी। एंड सेकंड थिंग जो मैंने की हुई थी वो ऐसे थी, एवरी डे जब मैं सोने जाता था तो सोने से पहले मैं नेक्स्ट डे के लिए पूरा जो है वो रूटीन बना लेता था, ठीक है। अच्छा चलो इस घंटे से इस घंटे के लिए मुझे ये पढ़ाई करनी है, वो पढ़ाई करनी है, अपना पूरा सब्जेक्ट वाइज अपना टाइमिंग बैठा लेता था ताकि मेरा जो है कल का टाइम वेस्ट ना हो। हाँ, और जिस डायरी पे मैं अपना डेली टाइम टेबल मेंटेन करता था उसी डायरी के ऊपर में मैं हमेशा कुछ ना कुछ लिखते रहता था। और वो चीज़ क्या लिखता था, देखो मैं तुम्हें पढ़ के सुनाता था क्या लिखता था। I will become doctor in the year 2021 by scoring 650 plus, ठीक है। और ये मैं तीन बार लिखता था। मैं क्या लिखता था, I will become a doctor in the year 2021 by scoring 650 plus. और ये जब मैं लिखता था ना, पूरी शिद्दत से लिखता था, ठीक है। और यही काम मैं जो सुबह उठने के बाद करता था, ओके। बेसिकली मैं दो बार करता था, रात को एक बार सोने से पहले और सुबह उठने के बाद। एक्चुअली इसको बोलते हैं power of manifestation. ये मैंने ना कहीं पर एक वीडियो में देखा हुआ था, कुछ यूनिवर्सल लॉ था, मैंने एक यूट्यूब में कहीं पर से कुछ देखा हुआ था। और ऊपर से मैंने मतलब कि मैं कोई भी चीज़ को ऐसा छोड़ना नहीं चाहता था क्योंकि मेरा लास्ट अटैम्प्ट था, ठीक है। और मैंने अपने आप से ये बोल लिया था कि आप भाई ये तुम्हारा लास्ट अटैम्प्ट है, जो करना है कर लो। इसके बाद मैं ये भी सोच लिया था कि अगर मेरा इस बार नहीं हुआ तो मैं neet को त्याग देने वाला हूँ, कोई दूसरा स्ट्रीम पकड़ लूँगा यार, ठीक है। बट neet को उसके बाद से एक बार भी अब नहीं देखूँगा। इसलिए मैं चाहता था कि जो भी मेरे से हो पाए, जो भी रास्ते हैं, मैं उन सारी चीज़ों को अपना लेना चाहता हूँ ताकि मुझे कोई भी बात में गिल्ट ना रहे, ठीक है। इसलिए मैंने power of manifestation को भी चुना था। एक तरफ मैं क्या करता था कि वो सारी चीज़ों को नोट डाउन करता था, ठीक है। मैं अपने आप को विजुअलाइज करता था और जब भी मैं नोट डाउन करता था ना, मैं पूरा, मेरा पूरा सारा जो ध्यान था, पूरा कंसंट्रेशन रहता था, वो सारे चीज़ों को लिखने के टाइम में रहता था, ठीक है। और मैं ऐसे इमेजिन करता था कि नहीं, मैं Doctor बन चुका हूँ, ओके। फर्स्ट काम यह करता था। एंड सेकंड काम जो करता था वो मैंने बताया कि मैंने भगवत गीता को पढ़ने स्टार्ट कर दिया था और मैंने उसको समझने भी स्टार्ट कर दिया था एंड मैं मेडिटेशन करता था डेली, ठीक है। इन तीन चीज़ों को करने के बाद आप बिलीव नहीं करोगे कि मेरे अंदर अजब का ट्रांसफॉर्मेशन हुआ था, ठीक है। मुझे अब डिप्रेशन कम फीलिंग होने लगी थी, ठीक है। मेरे अंदर जो एक ठहराव सी आ गई थी, मैंने फिर से वही बात बोली कि मेरे अंदर एक ठहराव सी आ गई थी यार, मुझे अब डर ही नहीं लग रहा था, ठीक है। मुझे पता था डेट आ रहा है, एग्जाम का डेट आ रहा है, एक महीना बचे हुए, बीस दिन बचे हुए, बट मुझे बस लग रहा था यार कि कर्म करते रहो, फल की चिंता मत करो, फल देने वाला कोई और है वो देगा, ठीक है। अगर उसकी मर्जी होगी तो वो देंगे, अगर तुम्हारे भाग्य में लिखी होगी तो तुमको देंगे, ठीक है। हम तो मैं बस अपने कर्म पर ध्यान दे रहा था, बस मैं पढ़ाई कर रहा था, ओके। उसके अलावा मैं कोई चीज़ नहीं सोच रहा। और तभी मैं इतना कॉन्फिडेंट था इंस्टेड कि मेरा मार्क्स ऐसा नहीं है कि 600 प्लस आ रहा था मेरा मॉक टेस्ट में, ठीक है। मेरा मार्क्स उतना ही था अभी भी, 550 के आसपास ही मेरा मार्क्स आ रहा था, लिटरली मेरा मार्क्स उतना ही था अभी भी मॉक टेस्ट में, मेरा मार्क्स मेरा मार्क्स भी नहीं बढ़ा। बट पता नहीं यार किस चीज़ का मेरे ऊपर ओवर ओवर कॉन्फिडेंस था, बोलो कॉन्फिडेंस था, मुझे डर ही नहीं लग रहा था। मैं सोच रहा था जो भी जो भी होगा देखा जाएगा, मेरा 550 मार्क्स आ रहा है देखा जाएगा, मेरा 530 मार्क्स आ रहा है देखा जाएगा, जो होगा होगा। क्योंकि वो फिर से मैं बोल रहा हूँ कि मेरे इस बार ना मैं कॉन्फिडेंट था, ठीक है, मैं कॉन्फिडेंट था कि मैं कर लूँगा, ठीक है, मैंने मार्क्स की चिंता नहीं की, जो होगा देखा जाएगा। एंड यही चीज़ मैं आपको बोलना चाहता हूँ, ठीक है, कि देखो मार्क्स की चिंता करके कोई फ़ायदा नहीं होगा बाबू, ठीक है। अभी आपके पास समय है, जो करना है कर लो, है ना, मार्क्स की टेंशन मत लो, क्योंकि हम हमेशा बोलते हैं कि जो भी आप मार्क्स ला रहे हो ना अभी, उससे जो है ना फिफ्टी सिक्सटी मार्क्स ज़्यादा ही लाओगे, ठीक है। बट जो मेन चीज़ जो मैंने नोटिस किया, जो हम गलती करते हैं, वो है लैक ऑफ कॉन्फिडेंस, ठीक है। जब तक तुम्हें खुद को, जब तक तुम्हें खुद को अपने ऊपर विश्वास नहीं होगा कि yes I can do it, तब तक कैसे कोई चीज़ तुम्हारे फेवर में काम करेगी। ये जो नेचर है, ये जो गॉड है, ये सारी चीज़ इसी नियम पे ही काम करते हैं कि जब तक तुम अपने आप पे भरोसा नहीं करोगे, कोई तुम पर भरोसा नहीं करने वाला है, है ना। इसी को बोलते हैं हम लोग power of manifestation, इसी को बोलते हैं हम लोग Law of attraction, है ना, इसी को बोलते हैं। तो तुमको अपने ऊपर काम करना पड़ेगा, है ना। तो तुमको तीन चीज़ मैंने बोल रहा हूँ करने के लिए। सबसे पहले कि तुम डायरी नोट डाउन करो, है ना। उसके बाद तुम, अ, भगवत गीता, जो भगवत गीता पढ़ना है भगवत गीता पढ़ो, या फिर अपने रिस्पेक्टिव जो भी तुमको पढ़ाई अच्छा लगता है उसको पढ़ाई करो, ठीक है। और मेडिटेशन डेली करो। मुझे प्रेशर भी नहीं आने लगे थे अब, ठीक है, मुझे कि जब मैं टेस्ट देता था तो मुझे प्रेशर भी नहीं फील होती थी। सो, मैं इस कंडीशन में आ चुका था। और फाइनली जब मैंने 2021 दिया और उसमें मैंने स्कोर किया 628 and the result is in front of you, ठीक है। आज मैं second year MBBS student हूँ एंड, uh, मैंने फर्स्ट ईयर में सेकंड टॉप किया था पूरे अपना, uh, यूनिवर्सिटी में। ओके, सो देखो वर्क्स, देखो थिंग्स वर्क्स लाइक दिस, है ना। इंस्टेड कि तुम कोई भी चीज़ को लेकर पकड़े रहो, रो, उससे अच्छा है कि तुम मेहनत करो, ठीक है। उसके लिए कोई एक सोल्यूशन निकालो और मेहनत करते रहो, ठीक है। रोने से कोई फायदा नहीं होगा, ठीक है। रोने से ना तुम्हारी भगवान भी नहीं मदद करने वाली, ठीक है। तुम जिस दिन अपने आप को मदद करोगे ना, भगवान भी तुम्हारी मदद करने में लग जाएंगे। Okay, so this was the thing guys, ठीक है, जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता था। ओके, करके देखो, आपको चेंजेस फील होंगी, ठीक है। और मुझे कमेंट्स डाउन में बताओ कि तुम्हें कैसा लगा ये सेशन। और ये मैं 100% जेन्युइन बात बता रहा हूँ जो मैंने किया था। देखो भगवान जी वहीं पर है, मैं भगवान जी के सामने झूठ नहीं बोलूँगा। ओके, जो रियलिटी था मैं आपके सामने शेयर किया हूँ। I hope कि आपको इससे मदद मिले एंड आप इस बार neet 2024 जो है वो क्रैक करो। मेरी दिली तमन्ना है कि आप क्रैक करो, ठीक है। छोटे, आप लोग मेरे छोटे भाई बहन जैसे हो, आप लोग करोगे तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होगी। ओके, सो मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए take care, bye bye and पढ़ते रहिए।